तो आज के exercise में हम लोग देखेंगे 19.8 अभी तक हम लोग complete कर चुके 19.1 से 19.7 तक 19.8 क्या कर रहा है 19.8 का एक दो point समझ ले point के वल तो और एक दो ही साथ समय ले तो इस 19.8 में जितना सारा क्यूचन आप सभी असाने से बना पाएंगे बहुत ही easy बना पाएंगे एक चेप्टर एक चेप्टर ही बहुत सिंपल है और क्या कर रहा है ना यह 19.8 कि यदि एक से अधिक function यदि एक से अधिक term multiplication में वो यदिवाइड में हो फिर से रिपिर यदि एक से अधिक function multiplication में हो यदि दिवाइड में तो उस तरह का function का integrate करने के लिए एक दूसरे का DC चेक करते जिस function का differentiate बैठा हुआ उसी को lead T करते और integrate करते जैसे में आईए किफ्चन नमबर फंस्ट क्या करा यहां पर एक से अधिक function है वो function किस में है दिवाइड में एक से अधिक function दिवाइड में तो यहां function का integrate करने के लिए चेक करेंगे किस function का differentiate बैठा हुआ तो यहां पर एक साइन नहीं है तो इसका differentiate नहीं बैठा नीचे वाले function का DC उपर बैठ गया तो लेट कर देंगे 1 पलस में sin x को क्या t लेट कर दिए और 1 का differentiate 0 साइन का difference is cos x dx t का दिवती जीरो लिख दें हां पे लिख सकते ऐसे cos x dx t का डिवती अब बापस क्यों चल आ जाए cos x dx cos x dx का भेलो क्या लिख सकते दिवती वन बाई इस पुरे टर्म को लेट कर चुके हाट t a square a square ए आ गया अब इसका integrate के जिए 1 बाटा t square का integration क्या होता माइनस में 1 बाई t अब प्लस में c ए आ जाएगा अब माइनस में 1 बाटा t t का भेलो रख देजिए 1 प्लस में sin x अब प्लस में c ए आ गया समझ में इस तरीके से हम लोग बना लें क्यूचर नमबर सकेंड ध्यान दें क्यूचर नमबर सकेंड भी बहुत सिंपल है क्या का जा रहा sin x बटा में 1 प्लस में c x dx ए अभी क्या पॉइंट बता है कि जब x से अधिक फंसन मल्टिप्लिकेशन वो या दिभाइड में तो यहां पर x से अधिक फंसन है इस sin x अलग है और 1 प्लस cos अलग है तो x से अधिक फंसन है तो इसका इंटेगेट करने के लिए चेक करना पड़ा है किस फंसन का डिफ्रेंसेट बैठा हुआ है तो यहां पर देखे 1 का 0 cos का होता मायनस है और नीचे वारा फंसन का उपर dc बैठ रहा है तो लेट कर लेंगे जब फंसन का डिफ्रेंसेट बैठा होता उसी को लेट करते हैं t और 1 का 0 cos का मायनस में sin x और dx t का dt राइट यहां तक अब मायनस को आरे चेस्टर भेज़ देंगे sin x dx बरवर क्या मिल जागा मायनस में dt अब बापस की उचान आजे sin x dx का अभेलू क्या लेख सकते मायनस में dt 1 by इसको क्या t t मायनस को बाहर कर दे तो 1 by t dt अब इसका इंटिडेट करेंगे तो 1 by t का इंटिगरेशन क्या लॉग मौट t a plus में c a minus में log t का भेलू t का भेलू क्या 1 plus में cos x a plus में c ये value put कर दे अब क्यूचर नंबर 3 धिया दे क्यूचर नंबर 3 बड़ा simple है क्यूचर नंबर 3 का रहा साइन x बटा में 1 plus में cos x k all a square इसका इंटिडेट लगता है क्यूचर नंबर तिसरा सेम है क्यूचन नमबर सकेंड से यहाँ पे यही क्यूचन में क्या करती है हॉल असक्वार तो इसका एक से अधीक फंशन है और मल्टिप्लिकेशन मों या डिवाड में तुस फंशन का इंडिगरेट करने के लिए क्या करते है एक दुछरे का DC चेक करते है DC लेट कर देजिए क्या न 1 प्लस में कॉस X को क्या T तो 1 का दद 0 कॉस का डिफरेंसेट मानुस साइन एक्स D एक्स T का DT मानुस कुदर वेज देंगे साइन एक्स D दी एक्स और क्या जाएगा मानुस में DT क्यों चना जाएंगे sin h dx तो माइनस में dt राइट ना और बटा में इस टन को लेट कर चुके है t square और यह अब आ जाएगा माइनस बाहर हो जाएगा तो 1 बटा t square dt 1 बटा t square का integration minus तो minus minus 1 by t plus में c 1 by t square का integration minus t का value क्या 1 plus में cos x इस तरीके से हम लोग complete कहलेंगे इसको हम लोग क्यूचर नमबर 5 3 को 1 को 2 को और 3 को सॉट मेठर से भी समझ सकते ध्यांदे एक क्यूचर डेटेल से बनाने की जरुवत नहीं है इसको सॉट में बना सकते एक लैंड में वह समझे एक लैंड में कैसे हम लोग बनाएंगे यहां पर ध्यांदे इस सारे तीनों फर्मूला को फिर से समझाते इस सॉट में थर से इस मेठर से सॉट मेठर से सॉट मेठर समझने से पहले एक यहां प्वाइंट थियोरम समझ ले एफ एक्स ध्यान देंगे इंपोर्टेंट होगा अब्जेक्क्ति बनाने के लिए एफ एक्स का डीसी एफ एकस का डीसी क्या ना एक डैस एकस बैठा हुआ तो इसका हो जाएगा लौउ fol Mossa अ पलस मेठ़ жив एक सिर दाशी यहां दैस एकस बाई एक सके हौल अ d यहां पर प्रूफ करना इस थियोरम को प्रूफ करना एस दो थियोरम निकल गया यहां से यहां दो थियोरम निकल गया अगर इस थियोरम को प्रूफ करना चाहते तो लेट कर देंगे fx को क्या लेटकरदे टे तो fx का dxt रैटकना अब कीatus चन से आजाए F-X DX का भेलू क्या DT इसको क्या लेट किये है T तो 1 by T का integration log mod T पलस में C और log T का भेलू T को क्या लेट किये थे F-X पलस में C तो इसका integrate क्या आया log F-X पलस T वही तो आया log F-X पलस T उसी परकार से इसका भी हम लोग integrate कर लेंगे तो क्या हैगा minus में 1 by इसका DC बैठ गया मतलब ही cancel 1 by X समझे X square क्या होजाएगा minus 1 by X तेहाँ पर समझे इसका DC बैठ गया कि मतलब क्या बन गया X क्या बन गया X square 1 बटा X square इस फर्मूला से इसका integration क्या होजाएगा minus में 1 बटा X इतो इसका DC बैठ गया cancel तो 1 बटा X square तो minus में 1 by X पलस में इस फर्मूला के अनुसार से और नीचे का DC उपर बैठ गया कॉस का डिफ्रेंस इट minus होता minus लगा ले तो नीचे का DC उपर बैठ गया तो इस क्या फर्मूला होता log mod नीचे वाला 1 पलस में कॉस X हो जाए गरा इतना पलस में सी अन्सर हो गया यहाँ पे देखे तो कॉस का डिफ्रेंस होता minus लगा लेलो लग गया नीचे का DC उपर बैठ गया तो इस बन गया X square 1 बटा X square इस फर्मूला पे 1 बटा X square का क्या होता minus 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 पलस में और 1 पलस में कॉस X पलस में सी यह आया आँसर है तो एक क्यूचर नमबर 1, 2, 3, सौट सौट में भी हम लोग बना लेंगे और लॉग में भी यह हम लोग यहाँ तक कम्पलिट हो आप क्यूचर नमबर हम लोग 4 चलते हैं तो क्यूचर नमबर फूर करा इसका इंटेग्रीट किजिए इसका इंटेग्रीट करना सिंपल है क्या ना पहले इसको फॉर्म क्यूचर नको अच्छे से लिखेंगे 1 पलस में कॉस X यह आपका क्या हो जाएगा X पलस में साइन एक्स के हॉल पावर में 1 बाई 3 तो एक 3 रूट X पलस यहाँ पे लिखा हुआ तो इसको क्या लिख देंगे 1 पलस साइन साइन एक्स 1 बाई 3 यह आपका रूट में था इस तरह से लिख दे अब दी एक्स अब क्या गया है ना जिस फंसन का डिफ्रेंसिट बैठा उसको लेट करते है T तो एक्स का डिफ्रेंसिट बन साइन का डिफ्रेंसिट कॉस ओ नीचे वाला फंसन का डिसी उपर बैठ चुका है तो लेट कर देंगे X पलस में साइन एक्स को क्या T ये लिट कर देंगे और यहाँ पर x का डिफ्रेंसेट बन साइन का डिफ्रेंसेट हो जाए cos x dx t का dt यह हम लोग complete कह लिए अब यहाँ से x का a value put कर देंगे बापस में इसका value क्या dt और बठा में इसको क्या लिट किये थे t power में 1 by 3 t को उपर ले जाएंगे तक t के power में क्या हो जाएगा negative अब इसका integrate करेंगे तक power में एक add करेंगे एक add करेंगे तक क्या हैगा 2 by 3 तक 3 by 2 हो जाएगा plus में c अब यहाँ पे 3 by 2 अब t का value put कर देंगे t का value क्या जाएगा t का value x plus में sin x के hall power में 2 by 3 plus में c अगया answer एक future number 4 complete हुआ अब इसी परकार से future number 5 हम लोग complete करते future number 5 ध्यान देते बहुत ही simple है future number 5 कर रहा है यहाँ पे 6 square x बटा में under root one plus में tan x इसका integrate करना इसका integrate करना simple है क्या ना अब यहाँ पे ध्यान दे एक सियाधिक function या exercise में भी है सारा क्यूचन एक जैसा है हरे क्यूचन एक जैसा बस exercise में केवाल या point को चेक करना तीन क्यूचन में ही आप लोग को exercise complete कर दिये 19.8 क्या समय ना था केवल कि जब एक सियाधिक function multiplication में हो या divide में तो उस function का integrate करने के लिए एक दुसरे का दिफ्रेंशेट चेक करते तो यहाँ पे दिफ्रेंशेट चेक कीजिए 1 का 0 10 का सेक अस्क्वार हो नीचे वाला function का उपर DC बैट चुका तो लेट कर दिजिए 1 पलस में 10 X को क्यार T तो 1 का 0 10 का सेक अस्क्वार X DX T का DT राइट ना अब बापस क्यों चन आ जाएंगे सेक अस्क्वार X DX का भेलू क्यार DT वान बाई अंडरूट क्या लेट कर चुके है T तो 1 बाई T का integration 2 रूट T अब पलस में C तो T का भेलू लोटा देंगे वान पलस में 10 X पलस में C फिर से यह कहां पर फर्मूला देती है इस तरह का क्यूचन को बनाने के लिए F-X F-X अंडरूट F-X DX इसका integrate करना F-X का ADC back चुका मतलब एक कैंसिल F-X किसका का काम करेगा X का किसका काम करेगा X का तो 1 by root X 1 by root X का integration क्या होता 2 root X X के जगव के क्या है F-X फिर से repeat करते हैं ध्यान देख F-X का DC back चुका मतलब एक कैंसिल बन गया E-X का का काम करने लगएगा जब इसका ADC बढ़ गया किसका काम करेगा X का तो 1 by root X का integration 2 root X होता है इसी परकार से इसका डिफ्रेंशेट ए बैट गया था तो 1 by root X बन गया था इसका डिफ्रेंशेट करेंक दूसरे का डिसी चेक करेंगे जी एक जी रो कॉस का माइनस साइन तो इसका ADC बैट रहा है तेहां पर क्या करना पड़ेगा लेट करना पड़ेगा A पलस में B कॉस X को क्या लेट कर देजेट ती A का 0 और B रहा गया कॉस का माइनस में साइन एक्स डी एक्स टी का डी टी माइनस B को डिफ्रेंट में कहलेंगे साइन एक्स डी एक्स का भेलू दी टी बाई माइनस में B बाफवा स्किल्चन आ जाएंगे साइन एक्स इन्टू डी एक्स का भेलू क्या डी टी बाई माइनस में B इस्टन को क्या माच चुके है T constant को बाहर कर देजे minus में 1 by B और A बन गया 1 by T DT और minus में 1 by B तो 1 by T का integration क्या हो जाएगा log more T plus में C minus में 1 by T B log T का भेली लोटा देजे A plus में B cos X plus में C किफचर नमबर 7 ज्यान दे किफचर नमबर 7 हम लोग सिंपल है किफचर नमबर 7 क्या first क्या कर रहा cos X अब बाटा में 1 plus में sin square X dx जब X या धीक फंसर multiplication वो या divide में तो उस फंसर का integrate करने के लिए एक दुसरे का दिफ्रेंसेट चक करते किस term का दिफ्रेंसेट बैठा हुआ तो यहां पे ध्यान देंगे और 1 का 0 वता sin square का नहीं sin का dc देखे तो cos ओ इसमें केवल केवल किसका दिफ्रेंसेट बैठा हुआ sin को तो sin को ही tk वलेट करेंगे sin का आजाएगा cos x dx t का dt बापस किफचन से आजाए हैं तो cos x dx का वेलू क्या लिख सकते है dt 1 by 1 plus sin को क्या माने t square तो 1 बटा 1 plus t square का क्या हो जाएगा tan inverse t plus में c अब t का वेलू लोटा देंगे क्या sin inverse sorry sin x plus में c यह आगया answer यह आगया answer यह क्यूचन हो गया इसी अहाँ पी short में इसको समझा सकते थे बना सकते थे sign का a difference बैठ गया है तो एक cancel किसका काम करेगा x का तो 1 बटा 1 plus x square का integration क्या होता tan inverse x x किसका काम कर दा sin x का काम कर दा पलस में c इसका answer हो गया डाले इतना little बनाने की जारूथ नहीं ही पी एक तो किशन समझ पा रहे है ना यदि इस तरह का short में problem हो short में problem हो इस नम्मर से आप message करें और आपका उसका आपका क्या न clear करेंगे फिट से repeat करेंगे और ए प्रस्नल भी आप लोग को एह समझाएंगे एक क्यूचर नम्मर 7 अब हम लोग और क्यूचर नम्मर इसी परकार से 7 का second देखतें तो क्यूचर नम्मर अब लोग 7 का second भी देखें यहां यहां पे क्या कर रहा है कि एक से अधीक function क्या में multiplication में तेक दुसरे का difference चेक करेंगे तेक क्यूचर आप लोग खुद से बना लें क्यूँकि इसका difference ने बैठा हुआ तो रूट एकस का integration क्या होता 2 by 3 और एकस के पावर एकस के पावर हो जाएगा 3 by 2 अब पलस में सी एकस के साथ क्या गुणा छे तेक छे भागा यह नियम है ना कि इंटेग्रेट में एकस के साथ जो गुणा हो इंटेग्रेशन में क्या होता भाग होता फिर से रिपीट इसका डिफ्रेंसेट ए बैट चुका है इसका ए डिफ्रेंसेट बैट चुका मतलब है केंचिल रूप एक किसका काम क्या लगा एकस का तो रूट एकस रूट एकस का इंटेग्रेशन क्या होता 2 by 3 और एकस के पावर 3 by 2 पलस में सी एकस के साथ क्या गुना 6 शे भाग दे दिए तेहां से कट गया थिरे तो 1 by 9 और 1 पलस में साइन 6 एकस के हाल पावर में 3 by 2 पलस में सी ए हो गया क्यूप्चन नमबर 7 तो इसको डिटेल से भी आप लोग खुल से कहलेंगे लेट करके इंटिडेट कहलेंगे तो यह बन जाएगा आप लोग को यह बना सकते तो क्यूप्चन नमबर 7 7 का अगला देखते 8 एक्यूप्चन नमबर 8 बड़ा सिंपल है क्या करा साइन एकस पलस में कॉस एकस अब बटा में दिया हुआ साइन एकस माइनस में कॉस एकस लिए इसका इंटिडेट करना सिंपल है तो जब एक से अधिक फंसन हो तो उस फंसन का इंटिडेट करने के लिए क्या करते एक दुसरे का दिफ्रेंस इट चेक करते है तो यहाँ पे साइन का दिफ्रेंस इट cos minus cos का difference पलस है ओ नीचे वाला function का उपर dc बैड़ गया जब नीचे function का उपर dc बैड़ जाता तो इसका answer होता log mod नीचे वाला अभी अभी theorem में समझाए पलस में c जब नीचे का dc उपर बैड़ जाता क्या होता log mod नीचे वाला जैसे में यहाँ पे f-x और fx a dc बैड़ चुका है किसका नीचे वाला function का उपर dc log mod क्या हो जाएगा fx पलस में यह theorem को proof भी अभी किये थे फर्स्ट में स्टार्टिंग में किये थे theorem को proof तो जब नीचे का dc बढ़ जाता तो डारेक दिख देंगे log mod नीचे वाला अगर आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते है तो इस टर्ण को क्या कर देजिए late की gt जैसे इसको अगर ऐसे नहीं बनाना चाहते तो late करना हुआ क्या sin x minus cos x को क्या t इसका difference is cos x इसका minus minus पलस में sin x dx t का dt राइट ना इसको क्या माने t तो 1 by t का integration हो जाएगा log mod t पलस में c इसका आजाएगा log t पलस में c sin x minus cos x पलस में c अब question number हम लोग देखेंगे 8 का second इसका integrate करना इसका integrate करने के लिए थोड़ा सा हम लोग सब्धानी बढ़तेंगे पहले 2 cos x अमपल माइनस में 3 sin x को रहने देजी इसमें देखेंगे कुछ common देखेंगे 2 तो 2 को ना common ले 2 common लेंगे तो क्या बन जागे यहाँ पे 3 cos x अब मार प्लस में यह आ जाएगा 2 sin x और dx यहाँ से क्या common ले लिए 2 अब देखें एक से अधीक फंसन बन चुगा एक से अधीक फंसन बन चुगा तो चेक करेंगे एक दुसरे का डिफ्रेंसेट तो cos का डिफ्रेंसेट मार ना सांड हो है आट का डिफ्रेंसेट कर और नीचे का डिसी उपर फिर से बैड़ गया लाँज से भी बना सकते और नीचे का डिसी उपर बैड गया इसका अंजर हो जाएगा log more नीचे वाला 3 cos 1 पलस में 2 sin x पलस में 6 पहले से क्या था 2 तो रह गया और यह हो गया क्युच्छर नमर 8 कर सके नीचे का डिसी उपर बैठ जाता तो लाग मर नीचे वाला फंसन हो जाता ऐसी परकार से क्युचर नमर 9 देखते तो क्युचर नमर 9 समझेंगे 9 क्या करा इसका डिफरेंट से करा चेक किजी इंटेग्रेट करेंगे लिए चेक करेंगे एक दुस्रे का यह किसका काम करदा एकस का एकस का ओलो हुद आगता खिसका काम करदा ृत्यत पालस यह आ गया अंसर है तो टैन का डिसी ये बैठ चुका है एक केंसी ले किसका काम करेगा एक्स का तो वन बटा अंडा रूट वन मानस एकस अस्क्वार का इंडिग्रेशन क्या होता साइन इंवर्स एक होता अगर इसको आप इस तरीके से नहीं बनाना चाहते और डीटेल से बनाना चाहते तो लेट कर देंगे टैन एकस को टी टैन का डिफ्रेंसिट शेक अस्को आरेकस दी एकस टी का डेटी क्यूचण आ जाएंगे शेका स्कॉर एकस का वेलू क्या डेटी वन बटा अन्डा रूप वन मारस क्या माने थे टी इसका इंटिग्र पलस में सी एह आगया किफचर नम्मान नाइन का फरस्ट तो नाइन का सकेंड देखिंग इसका इंटिडेट करने के लिए कॉस्ट को ना ऊपर देज देजिए इसका इहां पर इसका इंटिडेट करेंगे नीचे का दिसी उपर देख रहा है तो बैठ गया वन का जीरो टैन का होता है इसका सक्वार इसका काम करने लगा एकस का इसका इसका इह डिफ्रेंसेट इह बैठ चुका है ते किसका काम कर रहा एकस का तो वन बटा एकस असक्वार का इंटिडेशन क्या होता माइनस में वन बाई एकस और प्लस में सी यहां पर क्या ना माइनस है ना एक माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस नीचे कारदेसी ऊपर बैठ गया तो किसका काम करने के लगा X का तो 1 बटा X स्कॉर का इंटिगरेशन माइनस में 1 by X पलस में cx के साथ क्या था मायनस तो माइनस मायनस पलस हो गया और अब क्युशल नमबर कि यहां पे cos2x है cos2x का फर्मूला होता है cos2x का cos square x minus में sin square x बठा में क्या cost x plus में sin x dx के hall square एलिख लिए अब इहां पे और भी calculation करना होगा a square minus b square minus b square दिख रहा तो क्या होता a minus में b फिर क्या हो जाएगा a a किसका काम करा about plus में b बठा में क्या है ना, cos x plus में sin x, के all asquire dx, एक term, एक term cancel होगा, और बच गया क्या, cos x minus में sin x, बटा में cos x plus में sin x dx, यह दिया हुआ, आप देखें, नीचे कार्टि से उपर बैठ गया, आप यहाँ इंटेग्रेट करेंगे हां इंटेग्रेट करने के लिए एक दुस्रे का डिफ्रेंस से चेक करते हैं तो कॉस्ट का डिफ्रेंस माइनस साइड का डिफ्रेंस कॉस्ट और नीचे का डिफ्रेंस उपर बैठ गया तर अंसर हो जाएगा लॉग मौर नीचे वाला इस तरह का तु में बहुत सिंपल करा जाल के माइनस में साइन– साइन– यहां तुर नहीं है इस किसका कहा जा रहें थे शिंपल है इंटेरेट करना थोड़ा से कैलकुलेशन के जरुवत है क्या इसको लिख सकते हैं इसका फॉर्मॉला ही होता है एतना लिख सकते हैं और प्लस में sin 2x, sin 2x का न सुत्र होता है, 2 sin x into cos x, इसका सुत्र लगा लिए और hdx रहने दिए, अब यहां पे हम लोग थोड़ा सा क्या करें, ध्यान दें, तो इसका integrate असाने से कर पाएंगे, a square plus b square plus 2a b बन चुका है, मतलब यह हो जाएगा sin x, अब प्लस में cos x के hall square नहीं, यह लिख सकते, अब अहां से integrate करेंगे, तो इसका integrate करने के लिए एक दुसरे का डिफ्रेंशेट चेक करेंगे, बताया गया, जब भी function का डिफ्रेंशेट करना, एक से अधिक function हो, जब भी function का integrate करना हो, और एक से अधिक function का, और हो multiplication या divide में, तो उसका integrate करने के लिए, एक दुसरे का डिफ्रेंशेट चेक करते, साइन का difference is cos, cos का difference is minus sign, तो ये नीचे का DC उपर बैट गया, मतलब किसका काम करने लगा, एक सका, तो वन बटा एक सा स्क्वार का integration माइनस में, वन बाई है, समझ गए ना बात को, समझ गए ना यहां पर, समझ गया ना चाहिए, पुलस में सी है, इसका DC ये बैट गया, किसका काम करने लगा, एक सका, तो एक सा स्क्वार, वन बटा एक सा स्क्वार का integration क्या होता है, माइनस में बाई, पलस में सी बहुत सिम्पल है, बहुत ही सिम्पल है, बहुत ही सिम्पल ही सब क्यूचन है, तो ये क्यूचन नमबर तेन का सकेंड हम लोग कंप्लिट कह लिए अब हम लोग देखते question number 11 तो question number 11 देखेंगे यह भी इसका इंटिग्रेशन आसान है पहले तो cot x plus x को रहने देजी cot square x का formula होता है चेंज कहले जी cot square x minus 1 में dx एक है लिए अब ध्यान दे अब यहां पे क्या चेक करना कि अब difference x से अधिक function क्या आ गया multiplication में है तो एक दुसरी का differentiate check करेंगे cot square का यहां पे cot का differentiate क्या होता न माइनस में cot square और x का differentiate क्या हो जाएगा और प्लस बन तो इसका differentiate तो बैठ रहा है लेकिन किसका अंतर हो रहा है minus का अंतर हो रहा है यह minus होना चाहिए यह plus होना चाहिए तो इस condition में क्या कहलेंगे यहां पे ध्यान दे इससे माइनस कॉमन ले लेती है तो इस से माइनस कॉमन ले लिए माइनस कॉमन ले तो माइनस वाला प्लस वाला टर्म क्या हो जाएगा माइनस में पलस वाला टर्म माइनस में अब माइनस वाला टर्म क्या हो जाएगा पलस में दी एक्स राइफ ना इस टर्म से क्या करे लिए माइनस कॉमन लिए तब बलस वाला माइनस में माइनस वाला पलस में तो इसका डिफ्रेंशिट अब देखे बैट चुका और का डिफ्रेंशिट क क्या हो जाएगा कॉट X पलस X के हौल अस्क्वार बाई 2 पलस में सी फिट से रिपिट करना चाहेंगे इसका ADC बैठ चुका है इसका काम करने लगा X का X का इंटेग्रेशन क्या होता है X अस्क्वार बाई 2 पलस में सी यह अंसर हो गया यह जहीं कहली यह यह आप डिटेल से समाजना चाहते लाउं से बनाना चाहते तिसको क्या कह लेजिए लेप कर देजिए टिप और फिर INTEGRATE कह लेजिए अब किफचर निमबर 11 का सकेंड 11 का सकेंड 11 का सकेंड 11 का सकेंड बड़ा सिंपल है अंदर रूट साइन 2x और कौस 2x dx इसका integrator का ना इसका भी integrator कितना सिंपल है साइन or ì डिख फंशन है ळ्या धीख फंशन हो तुसका इनडिट काने इजले कि उसमाका डिप्रेंशिट चेक करते साइन का डिप्रेंशिट साइन का cost तो sin का dc बैठ चुका cost एक किसका काम कर रहा है x का काम करने लगा तो root x का integration क्या होता 2 by 3 और x के power में 3 by 2 और plus में x के साथ क्या गुना 2 तो वो तो 2 divide होगा integration का rule है और 2 दो कट जाएगा तो 1 by 3 sin के power 3 by 2 2 x पलस में c ए आ गया answer है तो इस तरीके से हम लोग future number 11 का second बना सकते यदि इसमें कोई problem हो रहा है इसमें कोई dot है और long meter से समझना चाते तो इस number से आप message करेंगे तो इस long से भी आप लोग को detail से समझाएंगे लेकि लोग में आप लोग बना सकते लोग में इसमें dot है नहीं है लोग इस तरीके का कुछ अगर यहां पर sort बना ले यदि इसको लोग से बनाना चाहते हैं तो लेट कर देजे क्या साइन 2x को ती तो साइन का डिफ्रेंस इट क्या पॉस्ट एक्स और एक्स के साथ क्या गुना टू डी एक्स टी का हो जाएगा डी टी तो कॉस्ट टू एक्स दी एक्स तू को दिभार में कहले अब बापस क्यों चन से आते हैं इसको क्या माने थे टी इतना का भेलू क्या डी टी बाई टू रूट टी का इंडिग्रेशन 2 बाई 3 टी के पावर 3 बाई 2 और एक तू कॉंस्टेंट था रहा गया तो टू कट गया ते यह 1 बाई 3 टी का भेलू क्या रख देंगे साइन के पावर 3 बाई 2 और 2 एक पलस दिया वही तो आया वही आया ना अंसर वही आया लंग से बनाई या शोट से दोनों तरीका आप से हैं अब क्यूचन नमबर हम लोग देखेंगे 12 तो क्यूचन नमबर 12 इसका इंटेरेट करना सिम्पल है इसका इंटेरेट करने के लि और बी रग्या पॉस का डिफ्रेंसिट मायनस में साइन एक्स दी एट्स्टी का डित्स मायनस किधर लिए आएंगे ते साइन एक्सन डिक्सका वेलूर डीटी बाई मायनस में बी अब बापक्स क्यूचन आजाएंगा इतना को क्यालेट कर चुके हैं ती पावर में अ sin x dx का वेलू dt by minus b minus b को बार कहले है ते बन गया t per power n dt अब इसका integrate कर देज़े क्या कर देंगे t square का integration t k power n plus 1 by और n plus 1 plus c minus 1 by b t का वेलू क्या a plus में b cos x के whole power में और n plus में बन अब बाटा में क्या जाएगा न ये बाटा में आ जाएगा n plus 1 और ये बी रह जाएगा minus s रह गया और plus में c ये हो गया answer future number 12 अब इसी परकार से future number 13 देखे तेरा बड़ा simple है तेरा का first कराक्ट 2 x plus में बन 2 x plus में 3 2 x plus में 3 अंडर रूट अंडर रूट x स्क्वार प्लस में 3 x dx एक से अधिक फंचन हो तो इस फंचन का इंटेड़ेट करने के लिए एक दुसरे का दिफ्रेंसिट चेक करते ध्यान दे एक स्क्वार का दिफ्रेंसिट 2 x 3 x का 3 इस फंचन का इंटेड़ेट चुका मतलब एक कैंसिर एक किसका काम करने लगा x पलस में 2 अंदर रूट x अस्क्वार प्लस x पलस 1 dx इसका इंटेड़ेट करना तो सिंपल है न सर इससे दो कॉमन ले ले तो 2 x पलस में क्या बन जाएगा 1 और अंदर रूट x अस्क्वार x पलस में 1 dx तो एक से अधिक फंचन है तो दुसरेंसिट चेक करेंगी x अस्क्वार का 2x, x का 1, 1 का 0 तो इसका ADC बैट चुका तो एक कैंजी ले किसका काम करेगा? x का तो रूट x का इंटेड़ेशन क्या बता? 2 by 3 और x के पावर में 3 by 2 हो जाएगा अब बलस में 2 दुनी 4 by 3 x अस्क्वार x पलस 1 के हॉल पावर में 3 by 2 पलस में बलस भी यह आ गया अंसर, क्युच्वार 3 का सकेग्ड अब हम लोग समझते क्यूच्वार 14 क्यूच्वार 14 देखेंगे इसका इंटेरीट का सिंपल है इस सेंक्यूच्वार 13 जैसा है इसका एक से अधिक फंसाने एक दुसरे का differentiate चेक करेंगे तो इसका difference का वह चार दुनी 8x तो यहां पर 4x है 6x का difference 6 होना चाहिए यहां पर 3 है और 1 का जरी इसका DC तो बैठ रहा है लेकिन क्या कम हो रहा 2 इसमे 2 multiplication कर दे 2 divided कर दे तो 2 multiplication करेंगे 8x और 3 दूना 6 तो 2 गुना कर दिये और दो भाग दे दिए और ए इंटू में क्या रह गया 4X स्क्वार 6X पलस में 1DX तो इसका डिफ्रेंशेट ए बैठा चुके हम लोग तो इसका इंटिग्रेशन क्या हो जाएगा ए तो X का काम करने लगा ना क्योंकि इसका डिफ्रेंशेट बैठ चुका तो रूट X का इंटिग्रेशन क्या होता 2 बाइ 3 और X के पावर में 3 बाइ 2 3 बाइ 2 पलस में सी होता ए 2 टू कैंसिल तो 1 बाइ 3 4X स्क्वार 6 X पलस 1 के हॉल पावर 3 बाइ 2 पलस में सी यह आग्या क्यूचर नंबर 14 अब हम लोग देखते क्यूचर नंबर 15 बड़ा सिम्फल है क्यूचर नंबर 15 का फ़र्ज्ट एक करा X इंटू अंडर रूट 1 पलस में X स्कुार डिए X यादी फंसन आग्या तो इस फंसन का इंडिडेट करने के लिए डिफ्रेंशेट चेक कहें लिजे 1 का डिफ्रेंशेट 0 और X स्कुार का 2 O यहाँ पे 2 नहीं है 2 माल्टिप्लिकेशन 2 डिवाइड बालेंस कहें लिए और एक डिफ्रेंशेट हम लोग बैठा लिए तो इसका एक डिफ्रेंशेट बैठ गया किसका काम करने लगा X का तो root X का integration अभी अभी तो हम लोग से खे 2 by 3 और X के पावर में 3 by 2 पलस में ची 2 to cancel हो गया 1 by 3 1 पलस X स्कुार के हॉल पावर 3 by 2 पलस में ची एक क्यूश्चन नंबर 15 का फर्स्ट हो गया अब इसी परकार से 15 का सकेंड देखे तो आप लोग बना पाएंगे 15 का सकेंड करा X अंदर रूप 1 पलस में 2 X स्कुार्ड दिये इसका इंटिडेट करना सिंपल है न इसका इंटिडेट देखे न 1 का तर 0 इसका डिफ्रेंशेट हो जाएगा 4 तो फोर्स से क्या कर देंगे मल्टिप्लिकेशन और डिभाइड इंटिग्रेशन अधी आप लोग को बहुत बेश्ट रखना है और बेश्ट बनाना है तो बीना डिफ्रेंशेट के आप चल नहीं पाएंगे फर्स्ट लेक्चर में ही समझाया गया थाकि इंटिग्रेट का क्योचण तब लोगों को असान और समझ में आएगा अच्छे से जब तक आपको डिफ्रेंशेट किलियर नहीं तो डिफ्रे टिफ्रेंशेट किलियर है पावर में एक से पावर में 3 नियू अब यहां से कट कर देजी ते दू ते इसको लिख सकते वन बाई सिक्स वन बाई तिन दून अचे और वन प्लस में टू एकस अस्क्वार के हॉल पावर में थिरी बाई टू पलस में सी ए आ गया अंसर एक क्युचर नमबार 15 का सकेट तो क्युचर नमबार 16 देखेंगी इसका इंडिडिट करना सिंपल है एक त grille अधीक फंसन आ गया तो इस फंसन का इंडिडिट करने के एक दुसरे का डिफ्रेंट शेट चेक रहेंगा तो किस फंसर का difference बैठा हुआ तो x इसका difference देख चेक करते तो यहाँ पे क्या जाएगा 6x 2x का यहाँ पे 2 लेकिन है 1 1 का जी इसका DC बैठ रहा लेकिन उपर में किसका कम्यूरा 2 का तो वही balance कहे लेजिए तो 2 से भाग और 2 से गुना तो 3 दूना 6x और 2 तो नीचे का DC तो उपर बैठ चुका ना तो जब नीचे का DC उपर बैठ गया तो यह किसका काम करने लगेगा x का यह तो cancel तो 1 by root x तो 1 by root x का काम कर रहा तो 1 by root x का integration क्या होता 2 root x तो यह हो जाएगा 3x square मानस में 2x पलस बन 1 by root x का integration होता है 2 root x प्लस में c तो इसका DC यह बैठ गया मतलब यह cancel अगे किसका काम करने लगा x का काम करने लगा तो 1 by root x का integration क्या होता है 2 root x पलस में c 2, 2 cancel तो यह लिख सकते हैं 3x square मानस में 2x पलस में 1 पलस में c यह आगया आंज़ा एक क्यूचर नमबर 16 इसी परकार से क्यूचर नमबर 17 हम लोग complete कर सकते क्या दिया हुआ x मानस 1 अंडर root x square मानस में 2x और 2x दिया हुआ और इसका integrate करना तो ध्यान दे इसका integrate करना simple है x square का difference इट 2x होगा और 2x का 2 यहाँ पे x है यहाँ पे 1 है तो इसका balance करने के लिए क्या करना होगा 2 से multiplication और divide एक कहे लिए और बच गया क्या x square मानस में 2x dx यहाँ तक complete है अब इसका integrate करेंगे इसका ABC बैठ चुका है तो इक किसका काम करेगा x का root x का integration root x का integration होता 2 by 3 और x के power में 3 by 2 पलस में ची दो दो केंचिर 1 by 3 x square मानस 2x के हाल पावर 3 by 2 पलस में ची यह हो गया question number 17 तहीं हम लोग अभी तक question number 17 तक complete के लिए तब हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में अजडें thank you अजडें शुक्रिया फिर मिलते हैं अगले क्लास में question number हम लोग 18 से क्लास में अभी तक